HIMANI COACHING CENTRE में आप सभी का स्वागत है। हम प्रतिबद्ध हैं कॉन्सेप्ट्स को सिंप्लीफाई करने के लिए ताकि आप सभी लोगों का कॉन्फिडेंस एम्पलीफाई हो। आज हम बात करेंगे लाभ और हानि प्रश्नों की, जो कि तकरीबन सभी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यह सीरीज जो हम बना रहे हैं ये एक तरह से हमारी सिक्सर सीरीज है। इसमें हम 6 प्रश्न लेते हैं और उन 6 प्रश्नों के द्वारा हम एक पर्टिकुलर टॉपिक को वीडियो बनाते हैं। तो आज की सीरीज हमारी प्रॉफिट और लॉस, लाभ और हानि के ऊपर है। पहला प्रश्न है, एक व्यक्ति ने 76 गायें खरीदी, 20 गाय 15% लाभ पर, 40 गाय 19% लाभ पर और शेष 16 गाय 25% लाभ पर बेच दी। उसे कुल 6570 रुपये का लाभ हुआ। प्रत्येक गाय का क्रय मूल्य हमें ज्ञात करना है। अब देखिए, जब लाभ दिया हुआ है प्रतिशत में तो हम ये मान लेते हैं कि प्रत्येक गाय का क्रय मूल्य x रुपए है। एक गाय का क्रय मूल्य x रुपए है। तो यदि 20 गायों पर 15% लाभ हुआ तो 15% लाभ और 20 गाय, सो 20 इंटू 15/100 एक्स, क्योंकि गाय की कीमत है x और उस पर 15% का लाभ हुआ। और ऐसी कितनी गाय हैं? 20 गाय। फिर 40 गायों पर 19% लाभ हुआ, इसका मतलब हुआ 40 गुणा 19/100 एक्स। और शेष 16 गायों पर उसने 25% का लाभ कमाया और यह सब मिलाकर उसे 6570 रुपए का लाभ हुआ। अब यह प्रश्न बहुत ही सरल हो गया है, क्योंकि अब हमें क्या करना है, सिर्फ हमें गुणा करनी है। 20 गुणा 15 हमें देगा 300, 40 गुणा 19, 19 चौका 76 और 16 गुणा 25, सो 25 अट्ठा 200 और 200 दूनी 400 और डिवाइडेड बाय 100 जो कि है 6570। अब देखिए, इसको हम 700 और ये 700 1460 एक्स जो कि बराबर है 6570 गुणा 100 के, क्योंकि 100 ऊपर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा और x हो जाएगा 6570 गुणा 100 बटे 1460। सो हम ये अब इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं और इसको 2 से भाग दे दिया जाए तो क्या मिलेगा हमें, 2 सत्ता 14, 2 3 6 और इधर मिलेगा 50।
अब यहाँ 3 है, यहाँ 7 है, सो 3 निमा 27, सो देखिए 9 से मल्टीप्लाई करिए 73 को, सो 9 तिया 27, 9 सत्ता 63 और 2 65। सो यह एक ट्रिक है, इसको आप यदि अप्लाई करेंगे तो आपको जल्दी से आंसर मिल जाएगा। सो 9 गुणा 50, सो एक गाय का क्रय मूल्य है 450 रुपए। आगे बढ़ते हैं। ए एक साइकिल बी को 5% लाभ पर बेचता है, बी उसी साइकिल को सी को 10% लाभ पर बेच देता है। तदनुसार यदि सी ने 2310 रुपए दिए हों तो ए का लागत मूल्य कितने रुपए है यह ज्ञात करना है। तो मान लीजिए कि ए का लागत मूल्य 100 रुपए था। अब ए ने जो बी को बेचा, सो ए ने बी को बेचा तो SP selling price of A हो जाएगा 5% लाभ मतलब 100 पे 5 टका, तो 105 रुपए। और ये अब बी का कॉस्ट प्राइस है, बी का लागत मूल्य कितना है 105। बी ने सी को 10% लाभ पर बेचा। अब 10% लाभ को समझिए। अब अगर मुझे SP of B मालूम करना है तो मुझे क्या करना चाहिए, CP of B 105 गुणा 10% लाभ, सो 10% होता है 0.1 और उस पर 1 ऐड कर दो तो 1.1। सो यदि ये SP of B है तो यही CP of C है। अब हमने क्या करना है, हमने ये बोलना है कि अगर CP of C और यहाँ से हमें मिल रहा है CP of A, यदि CP of C या क्रय मूल्य जो C का है वो 105 गुणा 1.1 है तो A का क्रय मूल्य था 100। अब यहाँ बताया गया है कि यह 2310 रुपये है तो क्रय मूल्य ज्ञात करिए। तो अब हमें क्या करना है, देखिए ये x ऊपर आएगा, यहाँ ये नीचे जाएगा और 2310 ऊपर जाएगा। सो अब हम उसको कर देते हैं, 2310 गुणा 100 बट्टे 105 गुणा 1.1, उसको मैं 11 करके ऊपर 10 से गुणा कर देता हूँ और ये हमारा x है। अब ये देखिए 11 दूना 22 और ये और 105 दूना 210, सो 200 गुणा 10 2000 रुपये जो है वह ए का लागत मूल्य है। आगे बढ़ते हैं। एक विक्रेता को 33 मीटर कपड़ा बेचकर उसके 11 मीटर कपड़े की लागत प्राप्त होती है, तदनुसार उसका लाभ कितना है। इस प्रकार के प्रश्न जिसमें कपड़ा बेचा या कोई वस्तुएं बेची, तो हम यहाँ पे यह मान लेते हैं कि क्रय मूल्य 1 मीटर का 1 रुपये है। ठीक है, तो अब हमारा क्रय मूल्य 33 मीटर का कितना होगा? वह होगा 33 रुपए। ठीक है, अब इसने इसको बेचा और 11 मीटर कपड़े की उसे लागत प्राप्त हो रही है। तो अगर उसने इसे बेचा तो इसका मतलब क्या है, SP of 33 metre जो है वो किसके बराबर है? वह है CP of 33 metre plus CP of 11 metre. यह हमारे को प्रश्न में दिया गया है। सो अब देखिए SP of 33 metre तो 33 रुपया होगा और इधर CP of 33 metre जो है वह हुआ हमारा 33 और जमा 11। सो उसने खरीदा 33 रुपए का और बेचा 44 रुपए में। ठीक है, हमारा जो लागत मूल्य है 33 मीटर कपड़े का वह 33 रुपए है, जबकि विक्रय मूल्य 44। तो अब हमारे को फायदा कितना हुआ? 11 रुपए का। तो प्रतिशत लाभ कितना होगा? प्रतिशत लाभ होगा लाभ जो कि 11 रुपए है जम बटे 33 गुणा 100। सो आप देखेंगे ये 11 तिया 33, 100 बटे 3 जो कि है 33 1/3%। ओके, सो हमने यहाँ पे क्या इक्वेट किया, जो भी हमें दिया गया, पहले कपड़े का क्रय मूल्य 1 मीटर का 1 रुपये लिया, तो 33 मीटर कपड़े का मूल्य 33 रुपये है। फिर हमने उसका विक्रय मूल्य निकाला जो कि 44 है, और 44 रुपये है विक्रय मूल्य, लागत है 33, मुनाफा हुआ 11, सो प्रतिशत मुनाफा 11/33 गुणा 100। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। एक प्रकाशक ने पुस्तक की 2000 प्रतियां 70,000 रुपए की लागत पर छापी। उसने नमूना प्रतियों के रूप में 400 प्रतियां निशुल्क बांट दी। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब तो यह हुआ कि उसने 1600 प्रतियों का जो कॉस्ट है वह हुआ 70,000 रुपए। ठीक है, क्योंकि 400 निशुल्क बांटी, तो 1600 प्रतियों की कॉस्ट हो गई 70,000 रुपए। तो एक कॉपी या एक पुस्तक की कीमत अगर मुझे निकालनी है तो वह होगी 70,000 बटा 1600। सो आप इसको 4 से भाग कर सकते हैं तो ये मिलेगा 175 बटे 4, इसको सॉल्व कर लेते हैं। 4 चौका 16, 4 3 12, 3 4 7। सो एक पुस्तक का जो लागत है वह है 43 रुपये 75 पैसे। अब उसने ये 1600 पुस्तकें जो बेची हैं उसमें उसने मुद्रित कीमत पर 30% की छूट दी, हर पुस्तक पर मुद्रित कीमत 75 रुपये है। तो अब हमें एक पुस्तक का विक्रय मूल्य निकालना है जो कि 30% छूट है, तो 75, तो 100 माइनस 30 is 70, 70 को 100 से भाग करेंगे तो हमें अब मिल गया 0.7। ठीक है, तो एक पुस्तक का जो विक्रय मूल्य है वह 75 गुणा 0.7 हम डायरेक्टली कर सकते हैं। तो आइए इसको देख लेते हैं। 7 पंजा 35, 7 सत्ता 49, 52 रुपये 50 पैसे। तो अब उसका लाभ कितना हुआ? लाभ हुआ 52.5 घटा 43.75। सो इसको हम निकाल लेते हैं, 10 में से 5, 14 में से 7, तो इधर से हमको मिला 11 में से 3, 8। तो एक पुस्तक पर उसे 8 रुपये 75 पैसे का लाभ हो रहा है, जिसकी लागत है 43 रुपये 75 पैसे। सो प्रतिशत लाभ कितना होगा? सो प्रतिशत लाभ है 8 रुपये 75 पैसे भाग किया लागत से गुणा 100। अब देखिए 5 पचा 25, आप इसको 5 से गुणा करके देखिए, ये पूरा पूरा जाएगा। अब 100 बटा 5 यह है 20% और ये हमारा इसका उत्तर है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, उसमें लिखा है किसी वस्तु के बिक्री मूल्य में 12 रुपए की कमी से उसका 5% संभावित लाभ 2.5% हानि में बदल जाएगा, तदनुसार उस वस्तु का लागत मूल्य कितना है। देखिए यहाँ क्या बोला जा रहा है, let us से एक विक्रय मूल्य पहला है, सो SP1 minus SP2 हमें दिया गया है जो कि है 12 रुपए, क्योंकि अगर उसने 12 रुपए की कमी से बेचा तो उसका संभावित लाभ जो 5% का वह लाभ से हानि में बन गया 1/2% में। अब हम इसी को लिखते हैं, मान लीजिए वस्तु की कीमत x रुपए थी, तो जब 5% लाभ मिला, देखिए SP1 minus SP2 12 है, इसका मतलब जो प्रॉफिट 1 माइनस प्रॉफिट 2 है वो भी 12 रुपए होगा। ठीक है, तो अब हम सीधा सीधा प्रॉफिट के हिसाब से बात करेंगे। सो 5/100 x minus, अब देखिए प्रॉफिट नहीं, दूसरी बार में हानि हो रहा है, तो अगर प्रॉफिट जमा में है तो लाभ को घटा में लिया जाएगा। सो माइनस, अब ये हो गया आपका 5 बटे 200x। 5/200 क्यों, 2 दूनी 4 एकम 5, तो 5/2 और उसको हमने बना दिया, और यह है हमारा 12 रुपए का। यदि आप इसे सॉल्व करेंगे तो आप पाएंगे 5x plus 5x, यहाँ पे है 100, यहाँ पे है 200। सो इसको हमें LCM लेना होगा सॉल्व करने के लिए। तो आप देखेंगे कि 15x और ये 200 ऊपर चला जाएगा, बराबर हुआ 12 गुणा 200 के, x हो गया 12 गुणा 200 बटे 15, 3 पंजे 15, 3 चौक 12, सो 160 रुपये जो है वह वस्तु का लागत मूल्य है। ओके, सो साथियों, अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन को प्रेस। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति 3 गाय और 8 बकरियां 47,200 रुपए में खरीदता है। यदि उसने 8 गाय और 2 बकरियां खरीदी होती उसे 53,000 रुपए और देने होते। तदनुसार एक गाय का क्रय मूल्य कितना है। यहाँ हम यह मान लेते हैं कि एक गाय का क्रय मूल्य अगर x रुपए है तो 3 गाय कितने की मिलेंगी, 3x की। और यदि एक बकरी का क्रय मूल्य y है, उसने 8 बकरियां खरीदी तो उसने कितने पैसे दिए, 8y। तो 3 गाय और 8 बकरियों का क्रय मूल्य हो जाएगा 3x जमा 8y, जो कि प्रश्न के अनुसार 47,200 रुपए है। यही उसके बाद कह रहे हैं यदि उसने 8 गाय और 3 बकरियां खरीदी होती तो इसका मतलब हुआ 8x जमा 3y, उसे 53,000 रुपए और देने पड़ते। तो यानी इसका मतलब हुआ 47,200 जमा 53,000। तो अब आप देखिए ये बन जाएगा जो अमाउंट है 1,00,200 रुपया। ठीक है, अब यहाँ पे इस प्रश्न को हल करने के लिए यदि आप इसको गौर से देखेंगे तो x का कोएफिशिएंट पहले इक्वेशन में 3 है और y का है 8, जो कि बदल के x का 8 हो जाता है और y का 3। जब भी ऐसा होता है, जब भी कोएफिशिएंट्स एक्सचेंज हो जा रहे हैं, आपको क्या करना है, सिंप्लीफिकेशन के लिए पहले इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दीजिए। तो आप पाएंगे यहाँ हो गया 11x, इधर हो गया 11y और इधर हो जाएगा 1474 और 2 0। और अब यह नंबर 11 से पूर्णतः विभाजित होगा। तो जब आप ये पूरी इक्वेशन को 11 से करेंगे तो हमारे पास आएगा x plus y equals, इधर देख लीजिए 11 एकम 11, फिर 11 तिया 33, फिर 11 चौका 44। तो x जमा y जो है वह हो गया 13,400। दूसरा भाग करने के लिए अब हमें इसको घटाना है, तो साइन चेंज कर दीजिए। जब आप साइन चेंज करेंगे तो अब आपको क्या मिलेगा, देखिए 3x minus 8x बन जाएगा माइनस 5x और 8y घटा 3y बन जाएगा 5y। और अब हमने इस संख्या से 47,200 घटाएंगे तो हमें पता है कि हमें तो 53,000 ही मिलना है, तो अब हम उसको डाल देते हैं। अब यह जो संख्या है यह 5 से पूर्णतः विभाजित होगी, तो इसको आप विभाजित कर दीजिए। तो अब आपके पास आ जाएगा माइनस एक्स जमा वाई जो कि है 5 एकम 5, फिर 0, फिर 5 छिक्का। और हमें क्या करना है, अब देखिए x plus Y है 13,400 और माइनस एक्स प्लस वाई है 10,600। क्योंकि हमें x का मान ज्ञात करना है तो इसके लिए हम x को पॉजिटिव करने के लिए दोनों जगह माइनस 1 से गुणा कर देते हैं। तो ये बन जाएगा x minus Y जो कि हो गया माइनस 10,600। अब हमने सिर्फ दो इक्वेशंस को इनको ऐड कर देना है, तो एकदम से इन्हें यहाँ ले आते हैं। सो x जमा y है 13,400 और x घटा y है 10,600 माइनस के साथ। सो इनको जब हम ऐड करेंगे तो y और y cut जाएंगे, ठीक है। अब हमारे पास में आ गया 0 0, 14 में से 6 गया 8 और 2800। सो x हो जाएगा 2800 बट्टे 2 जो कि है 1400 रुपये। सो गाय का जो क्रय मूल्य है वह 1400 रुपये है। इस प्रश्न के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। आपसे फिर से एक बार गुजारिश है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि और भी लोग हमसे जुड़ सकें और अपनी गवर्नमेंट एग्जाम्स एंट्रेंस की जर्नी में लाभान्वित हो सके। धन्यवाद।